ये खबर है मुझ में कुछ मेरे सिवा मौजूद है।
संगत का संगीत में कितना ज़्यादा महत्व है। संगत शब्द, संगीत शब्द ही संगत से बना है, तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है किसी की संगत करना, अपनी गुरु की संगत करना या किसी अच्छे कलाकार की संगत करना, सीखते वक्त या सीखने के बाद उस माहौल में रहना, ये सब क्या होता है, ये सारी बातें क्या हैं, इसके ऊपर पूरी चर्चा करेंगे। कुछ मेरे विचार में रखूंगा और आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा कि संगत का कितना ज़्यादा महत्व है, सीखने से पहले भी, सीखते वक्त भी और सीखने के बाद भी। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए इसके बारे में।
घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
RIYAZ APP एक बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी, कर्नाटक और बॉलीवुड संगीत सीख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो डाउनलोड कीजिए ये एप्लीकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत RIYAZ APP से।
नि ध प रे ग रे सा नि रे ग म ध नि सा नि म ध नि सा नि म ध नि सा ए रि या लि।
सैया सैया तू जो छूले प्यार से आराम से मर जाऊं, आजा चंदा बाहों में तुझ में ही गुम हो जाऊं। सैया हाँ सैया। तो कैलाश खैर की ये बहुत ही अच्छी ये कॉम्पोजिशन है, उनका गाया हुआ एक बहुत ही अच्छा एक गीत है ये। तो ऐसे ही मुझे अच्छा लगा तो मैंने सुना दिया। हाँ, तो आते हैं दोबारा उसी टॉपिक पर। देखिए, एक छोटी सी स्टेजेस मैं आपको समझाना चाहूँगा। लोग क्या करते हैं इस विषय में जब भी आते हैं, संगीत जब भी वो सीखना चाहते हैं, थोड़ा बहुत कुछ सीखते हैं और उसके बाद वो इसमें कमाना शुरू कर देते हैं। They want to earn. जाहिर बात है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इसमें सीखना ही बहुत देर से शुरू करते हैं, है ना। 20 या 24 पर या 22 पर सीखना शुरू किया है तो जाहिर बात है वो ज़्यादा नहीं सीख पाएंगे, चंद साल कुछ सीख पाएंगे और उसके बाद उनके ऊपर वो प्रेशर होगा कि वो कमाएं, घर को कुछ कमा कर दें। जाहिर बात है ये होता है अक्सर, मगर क्या होता है, संगीत ये चीज़ नहीं डिमांड करता है। संगीत वक्त डिमांड करता है और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त डिमांड करता है, और संगीत एक्सपीरियंस डिमांड करता है। तो मेरी एक मैंने स्टेजेस की एक सीरीज़ बनाई है कि जिसमें सबसे पहले आपको सीखना होता है, यानी लर्निंग, उसके बाद कम्स अर्निंग, है ना। और लर्निंग और अर्निंग के बीच में एक स्टेज होती है जिसे कहते हैं एक्सपीरियंस की स्टेज। जब हम सीख रहे होते हैं तब हमें इतना नॉलेज नहीं होता है, जाहिर बात है। हम किसी गुरु के पास जाके सीख रहे हैं या किसी क्लास में जाके सीख रहे हैं, एक group of friends हैं और ग्रुप एक सर्कल है जिसमें हम बैठ के सीख रहे हैं, तो हम वहाँ संगीत सीख तो लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी एक स्टेज आती है जो मेरा मानना है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है एक्सपीरियंस की स्टेज। दो स्टूडेंट्स में नॉलेज बराबर है, लेकिन एक्सपीरियंस जो है वो मैटर करता है, तजर्बा जो है उसका वो मैटर करता है कि वो कितने अच्छे अच्छे कलाकारों के साथ रहा हुआ है और कितना उसने वहाँ से गेन किया है, वो एक्स्ट्रा पॉइंट्स जो कि सीखते वक्त नहीं मिल पाते हैं, जो कि सिलेबस में नहीं होते हैं कहीं भी। मैं राग आपको सिखा दूंगा, राग में आलाप ताने बनाना सिखा दूंगा, लेकिन there is a thing called experience, वो मैं आपको कहाँ से दूंगा, है ना। उसके लिए आप ही को मेहनत करनी पड़ेगी, लोगों से मिलना पड़ेगा, लोगों के साथ रहना पड़ेगा, अलग अलग तरह की सिचुएशंस में आपको उनसे डील करना पड़ेगा, तब जाके एक तजर्बा आपको मिलता है, एक एक्सपीरियंस आपको मिलता है, वो मिलता है आपको संगत से। संगीत में सीखना एक ही स्टेज तक होता है, आप कितना एक सीख लोगे, कितनी एक नॉलेज ले लोगे, नॉलेज वही है, उतने ही उतनी ही चीज़ें हैं, उतना ही सिलेबस है, वो सब आपने सीख लिया, आपने अलंकार सीख लिया, आपने रागें सीख लिया, आपने काफ़ी सारा मैटर सीख लिया, स्केल सीख लिया, काफ़ी सारे गाने आप बना लेते हैं, गाना निकालना आपको आ गया, कॉम्पोजिशन करना आपको आ गया है, शब्द आप लिख लेते हैं, तब भी आपको एक चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है एक्सपीरियंस, जो कि संगत से ही मिलता है। तबला बजाना आपको आता है, मगर गायकी के साथ तबला कैसे बजता है, इंस्ट्रूमेंटल के साथ तबला कैसे बजता है, हारमोनियम बजाना आपको आता है, लेकिन किसी की संगत करते हैं तब कैसे बजता है, सोलो करते हैं तब कैसे बजता है, और जब खुद बजा के गा रहे होते हैं तब कैसे बजता है, गजल में कैसे बजता है, तो गानों में कैसे बजता है, तो thumri में कैसे बजता है, तो भजन में कैसे बजता है। ये सारी चीज़ें कोई सिखा नहीं सकता, ये चीज़ें एक्सपीरियंस से आती हैं और ये एक्सपीरियंस आपको लोगों के साथ रह के लेना पड़ता है, यानी संगत करके लेना पड़ता है, और वो भी पॉलिश होती हैं चीज़। ऐसा नहीं कि आपने एक बार एक किसी के साथ संगत कर ली तो आपको समझ आ गया कि हाँ यहाँ तो ऐसे बजता है, ये पैटर्न होता है। कोई फिक्स्ड पैटर्न नहीं है इसमें, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि यही चार चीज़ें हैं जो आपको बजानी होती है, नहीं, हर बार अलग अलग होता है। तो हर किसी व्यक्ति के साथ बजाना, एक आर्टिस्ट के साथ बजाया, फिर किसी और टाइप के आर्टिस्ट के साथ बजाया, फिर किसी और टाइप के आर्टिस्ट के साथ बजाया, हर प्रकार के अलग अलग आर्टिस्ट के साथ बजाते हुए, एक्सपोजर लेते हुए, तब जाके आप समझ पाते हैं, तब जाके आप एक एक्सपीरियंस्ड कलाकार बन पाते हैं, क्योंकि आपने अच्छों की संगत की है, आपने संगत बहुत सारी की है। तो संगत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, संगीत बना ही संगत से है, ये समझ लीजिए। और टीम वर्क जो है वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप एक सोलो आर्टिस्ट हैं, आपको खुद गाना आता है, खुद बजाना आता है, लेकिन एक टीम को कैसे तैयार करते हैं? आप किसी को सिखा रहे हैं, आप किसी को अपनी कॉम्पोजिशन बता रहे हैं, तो कैसे बताएंगे? उसके पास वो पहुंच जाए, वो चीज़ वो सीख जाए, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। तो वो सारी चीज़ें भी एक्सपीरियंस से आता है और वो सब चीज़ें संगत से ही आती है। मैंने अपने पिताजी की काफ़ी संगत करी है, तब जाके मैं कॉम्पोजिशन की बारीकियाँ समझा हूँ, क्योंकि कोई एक वीडियो में नहीं समझा सकता मैं कि कॉम्पोजिशन कैसे की जाती है या गाना कैसे लिखा जाता है। नहीं, उस आर्टिस्ट के साथ रहना पड़ता है। मैंने अपने दादा गुरुजी की बहुत संगत की है, तो मुझे मालूम है कि कुछ कुछ चीज़ें मैं समझ सकता हूँ कि अच्छा हारमोनियम पे अगर इसकी संगत करनी है, पीछे पीछे बजाना है तो कैसे बजना है, और अगर बीच में Music देना है तो किस प्रकार का बजाना पड़ेगा। उसका कोई फिक्स्ड स्ट्रक्चर नहीं है जो वो मुझे बता देंगे कि ये ऐसे ही होता है। कोई अलंकार नहीं है कि ये फिक्स है, कोई सुरों का मापदंड नहीं है कि ये सात ही हैं और इसके 12 बन सकते हैं, या ये लय है, ये लयकारी है। नहीं, आपको अपने एक्सपीरियंस के अनुसार उसमें बजाना होता है और उसी समय बजाना है। उपज जो है, उपज जिसको हम कहते हैं, क्रिएटिविटी जो है, क्रिएटिविटी संगत करने से ही आती है, वो ऐसे नहीं आ जाती है, है ना। सीख आप सकते हैं नॉर्मल किसी गुरु से, लेकिन अगर आपको उपज पैदा करनी है, कुछ क्रिएट करना, अगर आपके अंदर वो हुनर पैदा करना है कि आप क्रिएट कर सकें, तो किसी के साथ रहना पड़ता है, अच्छे कलाकार के साथ रहना पड़ता है, उसकी संगत करनी पड़ती है, फिर आप अर्निंग की स्टेज पर पहुंच सकते हैं। तो लर्न, एक्सपीरियंस, then earn, मेरे हिसाब से ये जो स्टेजेस मैंने बताई यही होनी चाहिए, तो एक बेहतरीन काम हो पाएगा, है ना। तो एक छोटा सा टॉपिक था, मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करूं, आप लोगों से इस पर अपने विचार व्यक्त करूं। तो ऐसे ही और भी टॉपिक्स लाता रहूंगा। जो 15 अप्रैल को हमारी गज़ल जो रिलीज़ हो रही है उसको आप देखें Master Nishad Productions पे। बहुत ही बेहतरीन गाई है और भी हम लोग नया नया कुछ ना कुछ लाते रहेंगे, कुछ लाइव कुछ रिकॉर्डेड। Master Nishad Productions पर भी, Sangeet Pravah World पर भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें और लाइक कमेंट शेयर करें। कमेंट्स में बताएं कि और क्या नया टॉपिक मैं ला सकता हूँ। शुक्रिया।